नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। जूनियर एडेड भर्ती जो 17 अक्टूबर को होने वाली है, समान ज्ञान के टॉप 50 प्रश्न इसमें प्रैक्टिस सेट वन के तहत आपको उपलब्ध कराया जा रहा है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए, इसमें पहला क्वेश्चन है, सबसे पहले पहिए किससे बने थे? रबड़ से, कांच से, लकड़ी से या लोहा से? तो सबसे पहले पहिए किससे बने थे? लकड़ी से। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, पहला का। दूसरा नंबर देखिए, प्राचीन समय में अवध किस नाम से जाना जाता था? काशी, कोसल, कौशाम्बी या कपिल वस्तु? तो प्राचीन समय में अवध जो है कोसल के नाम से जाना जाता था। इसका राइट आंसर होगा बी, कोसल। क्वेश्चन नंबर तीन है, प्रसिद्ध बृहदेश्वर मंदिर में स्थित है। तो बृहदेश्वर मंदिर कहाँ पर स्थित है? तेलंगाना में, केरल में या कर्नाटक में या तमिलनाडु में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, तमिलनाडु में। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, बौद्ध तीर्थ स्थान दांत का मंदिर कहाँ स्थित है? ये कहाँ है? कहाँ स्थित है? मलेशिया, श्रीलंका, नेपाल या चीन में? तो इसका राइट आंसर होगा बी, कहाँ पर स्थित है ये दांत का मंदिर? श्रीलंका में। क्वेश्चन नंबर पाँच है, आज़ादी के बाद भारत में पहली बार किस महिला को फांसी की सजा दी जाएगी? शबनम या शाहीन शेख या शाहबानो या अता सावत? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए, शबनम को। क्वेश्चन नंबर छः है, चौदह फरवरी को आप किस नज़र से देखते हैं? वैलेंटाइन डे या पुलवामा शहीद दिग, दिगवंत स्मृति या दोनों या इनमें से कोई नहीं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी, पुल पुलवामा शहीद दिगवंत स्मृति के रूप में। हालांकि वैलेंटाइन डे भी मनाया जाता है, लेकिन यहाँ पर आपकी जो नज़र होगी ये पुलवामा शहीद स्मृति की होगी। क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले को कोरोना वायरस मुक्त जिला घोषित किया गया है? तो ये किसको किया गया है? कानपुर नगर को या लखनऊ को या सीतापुर या कौशाम्बी को? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी, कौशाम्बी को। क्वेश्चन नंबर आठ है, ब्लीचिंग पाउडर का सर्वाधिक सक्रिय घटक है। दिया है नोमेडिन या कैल्शियम हाइपोक्लोराइड या नाइट्रिक एसिड या अमोनिया। इसका राइट आंसर हो जाएगा B, calcium hypochlorite. Question number नौ है, स्टेनलेस स्टील क्या है? यौगिक है, मिश्रण है या तत्व है या मिला धातु है? इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी, मिला धातु है। क्वेश्चन नंबर दस है, एक घरेलू गैस सिलेंडर में एलपीजी संग्रहित की जाती है, ठोस अवस्था में की जाती है कि गैस अवस्था में कि तरल में या इनमें से कोई नहीं? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, दस का तरल अवस्था में यानी लिक्विड होता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, एक हाइड्रोजन एटम में कितने न्यूट्रॉन होते हैं? एक, दो, तीन या कुछ नहीं? तो इसका राइट आंसर होगा डी, इसमें कुछ नहीं। क्वेश्चन नंबर बारह है, शरीर के किस भाग में पित्त रस बाइल जूस का उत्पादन होता है? हृदय में, फेफड़े में, गुर्दे में या यकृत में? तो ये होता है किसमें? यकृत में। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, यकृत। क्वेश्चन नंबर तेरह है, भोजन से प्राप्त ऊर्जा को कैलोरी में मापा जाता है, कैलोरीज में या केल्विन में या फैट में या रामपियर्स में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तेरह का ए, कैलोरी में। क्वेश्चन नंबर चौदह है, कौन सा अंग एक, कौन सा अंग जो है एक ग्रंथि है? यहाँ पर ग्रंथ ग है। कौन सा अंग एक ग्रंथि नहीं है पूछा है, अधिवृक्क, जिगर, पीयूष या पित्ताशय। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी, पित्ताशय जो है ग्रंथि नहीं है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, हाथी, भालू और गैंडे किसके उदाहरण है? स्तनधारी के, पक्षी के या उभयचर के या सरीसृप के? इसमें राइट आंसर होगा ए, पंद्रह का स्तनधारी के। क्वेश्चन नंबर सोलह है, ओनिरोलॉजी किसका अध्ययन है? भगवान का, सपने का, नींद का या रंग का? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी, सपने का। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, मकड़ियों में कितनी जोड़ी आंखें होती है? एक जोड़ी, दो जोड़ी, चार जोड़ी या आठ जोड़ी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, चार जोड़ी। क्वेश्चन नंबर अठारह है, हमारे शरीर में नमक की मात्रा कितनी होती है? एक परसेंट, दो परसेंट या दशमलव चार या दशमलव छः परसेंट? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी, दशमलव चार प्रतिशत। हमारे शरीर में नमक की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? दशमलव चार प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, शरीर का कौन सा अंग खून के शुद्धिकरण से संबंधित है? दिल है या पित्ताशय है या गुर्दा है या स्प्लीन है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी, गुर्दा, इसको किडनी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, पृथ्वी का जल चक्र किसके द्वारा संचालित होता है? दिया है इसमें हवा, चंद्रमा, सूर्य, पृथ्वी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, सूर्य द्वारा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? कोशिका है, अंग है, ऊतक है या नाभिक है? तो इसमें हो जाएगा आपका मूलभूत इकाई क्या होती है? कोशिका, सेल, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस है, चेचक के लिए टीका किसने प्रदान किया था? Edward Jenner, Robert Koch, Paul Kendick या अलेक्जेंडर फ्लेमिंग? जिसका राइट आंसर होगा ए, चेचक के लिए जो टीका किसने प्रदान किया था? एडवर्ड जेनर ने। क्वेश्चन नंबर तेईस है, रीका वायरस किसके द्वारा मनुष्य में संचारित होता है? चूहा से, मच्छर से, झिंगुर से या खरगोश से? तो रीका वायरस जो है मच्छर के द्वारा मनुष्य के शरीर में संचारित होता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, टमाटर क्या है? ये ब है, टमाटर क्या है? सब्जी है, फल है, फली है या खाद्य तना है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी, टमाटर एक प्रकार का फल है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, प्रकंद का एक उदाहरण है। गाजर, शकरकंद, लहसुन या अदरक? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी, अदरक जो है प्रकंद का एक उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, मानव श्वसन में क्या छोड़ा जाता है? गैसों का मिश्रण, कार्बन मोनोऑक्साइड या ऑक्सीजन या कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये छोड़ा जाता है कार्बन डाइऑक्साइड। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, पृथ्वी की सतह पर पलायन वेग लगभग है कितना आता है? चार दस चार दशमलव तीन किलोमीटर पर सेकेंड या इक्कीस दशमलव तीन किलोमीटर पर सेकेंड या ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड या तेरह दशमलव आठ किलोमीटर पर सेकेंड। तो पृथ्वी की सतह का पलायन वेग लगभग कितना होता है? तो ये होता है ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड, यानी सत्ताईस का राइट आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, फोर्स की एसआई यूनिट क्या है? केल्विन, न्यूटन, पास्कल या बोल्ट। तो फोर्स की जो एसआई यूनिट है वह है न्यूटन। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, वेक्टर राशि का उदाहरण क्या है? वजन है, तापमान है, वेग है या लंबाई है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी, वेग। वेक्टर राशि का उदाहरण क्या है? वेग है। क्वेश्चन नंबर तीस है, पानी का घनत्व क्या है? एक हज़ार किलो घन मीटर या दस किलो घन मीटर या एक किलो घन मीटर या दस किलो घन मीटर प्रति घन मीटर। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीस का ए, एक हज़ार किलो प्रति घन मीटर। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, लगभग किस तापमान पर पानी का घनत्व अधिकतम होगा? तो ये घनत्व अधिकतम होगा किस पर? चार डिग्री सेल्सियस पर। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, लेंस के पावर को किसमें मापा जाता है? ल्यूमेन, डायोप्टर, कैंडिला या स्मोन में। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, डायोप्टर में। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्न में से क्या तरंग विशेषता नहीं है? तरंग की विशेषता नहीं है। आयाम, तरंग दैर्ध्य है ये, तरंग दैर्ध्य, माध्यम, आवृत्ति। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, माध्यम। चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, बिजली के एक सेल में कितने टर्मिनल होते हैं? तीन, चार, एक या दो। तो ये होते हैं इसमें दो। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, निम्नलिखित में से इनपुट डिवाइस कौन सा है? मॉनिटर, प्रिंटर, फ्लॉपी डिस्क या जॉयस्टिक। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी, जॉयस्टिक। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, कौन सा देश क्षेत्रफल के अनुसार सबसे छोटा है? सबसे छोटा है क्षेत्रफल के अनुसार, ब्राजील, भारत, कनाडा, रूस। इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, भारत। छत्तीस का राइट आंसर होगा बी, भारत।
क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, बांग्लादेश की स्थलीय सीमा किसके साथ है? केवल भारत के साथ है या भारत एवं म्यांमार के साथ है, भारत और भूटान के साथ है, भारत एवं चीन के साथ है? तो बांग्लादेश की स्थलीय सीमा किसके साथ है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, स्थलीय सीमा इसमें पूछा जा रहा है, तो ये है किसके साथ? भारत और म्यांमार के बीच। राइट आंसर इसका बी होगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, किसे अरेबियन, यहाँ पर यह है, किसे अरबियन यानी अरब समुद्र की रानी कहा जाता है? मुंबई को, तिरुवनंतपुरम को, कोच्चि को या सूरत को? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, कोच्चि को जो है अरब समुद्र की रानी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, हट्टी गोल्ड माइंस कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल या तेलंगाना में? तो ये स्थित है कहाँ पर? कर्नाटक में। क्वेश्चन नंबर चालीस है, भारत में कपास की फसल मुख्य रूप से उगाई जाती है काली मिट्टी में, लाल मिट्टी में, बलुई मिट्टी में या जलोढ़ मिट्टी में? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, काली मिट्टी में। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, कौन सी नदी कर्नाटक और तमिलनाडु में बहती है? दिया है कृष्णा है, गोदावरी है या कावेरी या पेरियार। तो यहाँ पर कर्नाटक और तमिलनाडु दोनों दिया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, कावेरी नदी। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, झेलम चिनाब सभी किसकी सहायक नदियां हैं? गंगा, सिंधु, ब्रह्मपुत्र या गोदावरी की। तो ये सहायक नदी किसकी है? सिंधु की है। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, कौन सी नदी कौन सी नदी अरब सागर में नहीं मिलती है? नर्मदा, ताप्ती, पेरियार या महानदी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, महानदी जो है अरब सागर यानी पश्चिम दिशा की ओर नहीं बहती है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस संशोधन के अनुसार संशोधन किया गया था? पैंतालीसवां, पैंतीसवां, बयालीसवां, इक्यानवा या बहत्तरवां। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, बयालीसवां संविधान संशोधन। ये हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु, न्यूनतम उम्र क्या है? यहाँ पर न्यूनतम उम्र क्या है? इक्कीस साल, पच्चीस साल, तीस साल या पैंतीस साल। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, पच्चीस साल। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, भारत का सर्वोच्च विधायी निकाय है, कैबिनेट है या उच्चतम न्यायालय है या निर्वाचन आयोग है या संसद है? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, संसद। भारत का सर्वोच्च विधायी निकाय कौन सा है? संसद है।
क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, भारत के राष्ट्रपति के किसको द्वारा शपथ दिलाई जाती है? भारत के राष्ट्रपति को जो है किसको द्वारा शपथ दिलाई जाती है? भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा, प्रधानमंत्री द्वारा या उपराष्ट्रपति द्वारा, लोकसभा अध्यक्ष द्वारा। इसका राइट आंसर होगा ए, भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, भारत का संविधान दिवस को मनाया जाता है? तो भारत का संविधान दिवस को मनाया जाता है चौबीस नवंबर को या पच्चीस नवंबर या छब्बीस नवंबर या सत्ताईस नवंबर। तो इसका राइट आंसर होगा सी, छब्बीस नवंबर को। क्वेश्चन नंबर उनचास है, स्वतंत्र भारत में पहले आम चुनाव कब आयोजित किए गए थे? उन्नीस सौ तिरपन या उन्नीस सौ पचास या उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस या उन्नीस सौ इक्यावन बावन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, उन्नीस सौ इक्यावन बावन में। क्वेश्चन नंबर पचास है और अंतिम क्वेश्चन है, गोवा को महाराष्ट्र राज्य में विलय का विकल्प किस वर्ष दिया गया? विलय का ए, किस वर्ष विकल्प जो है किस वर्ष दिया गया? यहाँ पर की स यह है किस वर्ष दिया गया? उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ उनसठ या उन्नीस सौ इकसठ में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, उन्नीस सौ इकसठ में। ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।